हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? क्या हाल चाल आपके? सीए फाउंडेशन का एग्ज़ाम आ चुका है और आज जिस दिन मैं वीडियो शूट कर रहा हूं, आज से लगभग 23-24 दिन का समय बचा हुआ है आपके एग्ज़ाम में। बहुत सारे बच्चे डाउट सेशन टाइम पे मैसेज करते हैं कि सर आगे की हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, मैं कैसे आगे के टाइम पीरियड को मैनेज करूं। और इसी बात का मेरे बच्चे आज डिस्कशन करने के लिए आज इस वीडियो को मैंने शूट किया है। जितने भी बच्चे सीए फाउंडेशन के इस वीडियो को देख रहे हैं, मैंने उनको ब्रॉडली दो पार्ट में डिवाइड किया है। या तो वो बच्चे जो जो अभी आज से आगे बढ़ रहे हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, या तो उन्होंने अभी तक अपना कोर्स कंप्लीट नहीं किया है मेरे बच्चे और वो सोच रहे हैं कि आगे की मेरी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, या फिर वो बच्चे जिन्होंने अपना कोर्स कंप्लीट कर लिया है और आगे रिवीजन किस तरीके से करें ताकि अच्छे मार्क्स में इंश्योर कर पाऊँ, उनके बारे में मैं यहाँ पे बात करूँगा। इसके साथ साथ वो कौन सी चीज़ें हैं जो आज से लेकर टिल एग्जाम तक आपको अवॉइड करनी है, अगर आपने उसको अवॉइड नहीं किया तो शायद बहुत सारी परेशानियां इतने अच्छे तैयारी करने के बावजूद आप उसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा डाउट में चले जा सकते हैं मेरे बच्चे। मैं बार बार कह रहा हूँ सकते हैं, तो हम उनके बारे में भी आपके साथ डिस्कशन करेंगे। और वीडियो को आगे बढ़ाने के पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मैंने आपका मास्टर प्लान यहाँ पे बनाया हुआ है, ये मास्टर प्लान है जनरलाइज्ड। अगर आप में से कोई बच्चा इसमें थोड़ी सी छिड़कानी भी करना चाहता है अकॉर्डिंग टू उसका टाइम, उसका जो इन्वॉल्वमेंट, उसका एफिशिएंसी, तो वो कर सकता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक एक ब्रॉड जो आपका अभी के हिसाब से स्ट्रेटजी होना चाहिए मेरे बच्चे, उनके बारे में आपके साथ डिस्कशन करता हूँ। मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से अगर मैं आज आज मैं पहले उन बच्चों की बात करूं जिन्होंने अभी तक अपना सिलेबस कंप्लीट नहीं किया है, अभी तक आपने सिलेबस कंप्लीट नहीं किया है, तो मेरे बच्चे मैं मानता हूं कि जो ये आपका टाइम पीरियड है ना, ये टाइम पीरियड, इस टाइम पीरियड में अगर आप फोर्टीन जून तक भी, यानी कि एग्जाम से टेन डेज का पीरियड छोड़ दो, अगर फोर्टीन डेज तक भी इस पीरियड में अगर आप अपने कोर्स कंप्लीशन पे ध्यान देते हैं, कोर्स कंप्लीशन पे कोर्स कंप्लीशन पे अगर आप ध्यान देते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है। स्ट्रेस लो रखो आप, जितना जितना स्ट्रेस लोगे ना, जितना टेंशन लोगे, उससे क्या होगा कि टाइम गुजरते चला जाएगा और आपको लगेगा कि यार पता नहीं मैं पढ़ भी रहा हूँ कि नहीं पढ़ रहा हूँ। तो फिर बच्चे स्ट्रेस को डाउन रखिए और इस टाइम पीरियड को आप यूज कीजिए अपने कोर्स कंप्लीशन पे। ये जब भी आपके दिमाग में टेंशन क्रिएट होगा ना, स्ट्रेस क्रिएट होगा, तो एक बात बस संतोष सर का आप याद रखना, एग्जाम में मेरे बच्चे सीए फाउंडेशन में एग्जाम में पास करने के लिए हंड्रेड मार्क्स में पर सब्जेक्ट आपको फोर्टी मार्क्स की रिक्वायरमेंट है, बस फोर्टी मार्क्स की, और एग्रीगेट में आपको फिफ्टी परसेंट चाहिए। तो हंड्रेड परसेंट कोर्स कंप्लीट करना बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात नहीं है। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जितना भी आपने कोर्स कंप्लीट किया है उसको इस तरीके से इंश्योर कर लो कि उनमें से कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा यार फोर्टी फिफ्टी परसेंट तो आसानी से आ जाएंगे। और इसके लिए जिन चैप्टर्स को आपने पढ़ लिया है उनको बेहतर तरीके से उसमें मास्टरी करना जरूरी है मेरे बच्चे।
समझ मेरी बात ना? तो आपने क्या करना है, इस टाइम पीरियड को आप क्या कीजिए, अपने कोर्स कंप्लीशन पे लगाइए। और जब आपका जितना भी कोर्स कंप्लीट हुआ, मैं मैं मानता हूं कि जितना भी कोर्स कंप्लीट हुआ उसके आगे मैं यहाँ पे अब कोर्स यानी कि जो चैप्टर्स है उनको पढ़ना बंद कर दूंगा और हमारा पूरा फोकस अब क्या होगा, यहाँ पे रिवीजन स्ट्रेटजी पे आ जाएगा। यानी कि कम से कम एट टू टेन डेज का जो हमारा टाइम पीरियड होगा मेरे बच्चे, उसको मैं क्या करूंगा, रिवीजन पे डालूंगा। आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक दिन का जो पीरियड है ना, वो तो मैं रिवीजन में काउंट ही नहीं करता क्योंकि ये कंफर्म्ड है। आप उस उस आप पेपर को दोगे जो पेपर आपका यहाँ पे होने वाला है। तो ये जो पीरियड आपका होगा, ये पीरियड आपका कंप्लीटली रिवीजन पे फोकस होना चाहिए। सर रिवीजन कैसे करें आप ये बताओ ना मेरे बच्चे, याद रखना इनका रिवीजन स्ट्रेटजी अलग होगा और जिन्होंने कोर्स कंप्लीट कर लिया है आज तक उनका रिवीजन स्ट्रेटजी अलग होगा। पहले मैं इनकी बात करता हूं, आपका रिवीजन स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए। देखो मेरे चैनल पे एक तो मैराथन पड़ा हुआ है, मेरा एक मैराथन है, आप टाइप करेंगे CA foundation accounts marathon by Santosh Kumar, आपको मिल जाएगा। मैं इस वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दे दूंगा। उसमें पूरे अकाउंटेंसी का मैंने रिवीजन कराया हुआ है। 17-18 आवर्स के अंदर में आप पूरे अकाउंटेंसी को बहुत बेहतर तरीके से आप रिवाइज कर सकते हैं। इस बात को मैं इंश्योर किया मैंने उस लेक्चर के अंदर में, है ना बच्चे। तो एक तो आप मैराथन से रिवीजन करना शुरू कीजिए और उसमें जो भी चैप्टर्स आप रिवाइज कर रहे हो ना, उसका बेहतर तरीका क्या होगा, उसमें जो भी चैप्टर्स यानी कि आपके सीए फाउंडेशन में है, या तो मेरे बच्चों प्रैक्टिकल चैप्टर है या फिर थ्योरी चैप्टर है। प्रैक्टिकल चैप्टर का रिवीजन करने का बेस्ट तरीका क्या होता है आपके लिए कि आप हर एक चैप्टर का एक या दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन ले लो आप। दो क्वेश्चन आपने क्या करना, हाथ से प्रैक्टिस करना है हर एक चैप्टर में। एक आपका सिंपल क्वेश्चन जिसमें कि आपका फॉर्मेट पे हाथ बैठ जाए, और एक बीच से जो भी क्वेश्चन आपको मन करे, जो भी मन करे, ये नहीं कि यार इसी को करता हूँ, जो भी मन करे, थोड़ा एवरेज या टफ क्वेश्चन होना चाहिए, उसका हाथ से प्रैक्टिस कर लीजिए। हाथ से प्रैक्टिस करने का मतलब कि उसका जो फॉर्मेट है, उसका जो कॉन्सेप्ट है, आपके दिमाग से गुजर चुका। इसके बाद मेरे बच्चे जो क्लास में आपने पढ़ते समय रेगुलर क्लास में मुझसे चाहे किसी और फैकल्टी से आपने जो नोट्स बनाए हैं ना, नोट्स, आप उसको क्या करो, उस नोट्स को रिवाइज करो। अप्पल तो अच्छा इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व किया था, ऐसे सॉल्व किया था, ऐसे सॉल्व किया था। और इनकेस अगर कोई कॉन्सेप्ट, कोई क्वेश्चन भूल चुके हैं, ऐसे सवाल नहीं होता कि आप भूले होंगे बट फिर भी भूल चुके हैं, तो मेरे अगर बच्चे हैं तो उस केस में मेरे बच्चे पेड जो मेरी क्लासेज आपका उसका अनलिमिटेड व्यू है टिल एग्जाम आपके पास। आप उसको क्या करें, उस वीडियो में जाए और उसको एक बार रिवाइज करें और फिर क्या करें कि आगे बढ़ जाए। और उसको चाहे तो दोबारा जब कोई कॉन्सेप्ट देखने का मन करे तो उसके स्पीड को भी 1.5 2 भी करके आप उसको रिवाइज कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ये रिवीजन आपका क्या है जी, प्रैक्टिकल जो चैप्टर्स उनके बारे में बात कर रहा हूँ। एंड जो आपके थ्योरी के चैप्टर्स हैं, वो अकाउंटिंग प्रोसेस हो गया, थियोरेटिकल फ्रेमवर्क हो गया, या किसी भी चैप्टर के अंदर में जो थ्योरी आपका जो कवर होता है मेरे बच्चे, उस थ्योरी को पढ़ने का सबसे बेस्ट तरीका जो आपका होता है ना, जो मैंने भी अपनी लाइफ में अप्लाई किया है और वो हजारों सीए जो बन चुके हैं अभी तक मेरे साथ, उन्होंने भी अप्लाई किया है। उनका बेस्ट तरीका क्या होता है कि थ्योरी में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं ना, यानी कि आपको पता है कि यार एग्जाम देने जाऊंगा तो ये पॉइंट्स तो बड़े इंपॉर्टेंट है, आप उसको क्या करो, रिवीजन के टाइम पे भी उसको लिखना शुरू कीजिए। इससे क्या होता है ना, चीजें आपके दिमाग में रिकॉल होती हैं। इवन, इवन जिसमें पॉइंटर्स नहीं है उनमें भी जो मेन मेन पॉइंट्स है जो कि आपको लगता है कि यार एग्जाम में जब जाऊंगा तो ये मुझे एटलीस्ट उसमें मेंशन करना चाहिए, उसको क्या कीजिए, शॉर्ट में यहाँ पर लिखने की कोशिश कीजिए। इससे क्या होगा बच्चे, एग्जाम तक वो सारी थ्योरी आपके दिमाग में बैठी रहेगी और इनकेस कोई पॉइंट्स भूल रहे हैं या कोई आपको लगता है कि यार एक बार चेक करता हूं कि मैंने सारे पॉइंट्स लिखे कि नहीं लिखे, अपने बुक या नोट से क्या कीजिए उसको चेक कीजिए। पॉइंटर्स मैच करके अच्छी बात है, अगर एक दो पॉइंटर्स भूल भी गए होंगे तो उनको भी फिर आपको यहाँ पे लास्ट में लिखना है। इससे क्या होगा, वो सारे पॉइंटर्स आपके दिमाग में बैठ जाएंगे मेरे बच्चे और एग्जाम तक आप उसको नहीं भूलेंगे, इस बात को श्योरिटी देता हूं मैं। मैं जानता हूं, मैंने भी ऐसे ही काम किया हुआ है और यही बेस्ट तरीका होता है रिवाइज करने का थ्योरी को। आपका मन नहीं करेगा कि यार कौन लिखेगा, ऐसे ही याद कर लो, मत करना, आप उसको पॉइंटर्स लिखिए, क्योंकि पॉइंट्स लिखने में मुश्किल से एक कॉन्सेप्ट में आपका एक से दो मिनट लगना है और इससे जो रिवीजन होगा वो बहुत दी बेस्ट होगा। तो मेरा मानना तो इस तरीके से आप इसको रिवाइज कीजिए। अगर कोर्स अभी तक आपका कंप्लीट नहीं हुआ है तो आप इस दिन तक अपने कोर्स पे काम कर सकते हैं। इसके बाद आपका दिमाग स्ट्रेस फ्री रहे, क्योंकि आपका दिमाग बार बार यही कहे कि कोई बात नहीं भैया, मैं हंड्रेड मार्क्स की तैयारी के लिए नहीं जा रहा, मुझे पास होना है। आप देखो पास हो गए या कि नाइन्टी लाओगे या हंड्रेड लाओगे वो बात की बात है, लेकिन स्ट्रेस कम रखने के लिए एक्सपेक्टेशन जो होते हैं ना वो हमें कम रखने पड़ते हैं। अगर एक्सपेक्टेशन कम होगा, आप अच्छा तैयारी करेंगे, अच्छा एग्जाम जाएगा, अच्छे पास करेंगे। मैं आपको इंश्योर कर रहा हूं इस बात को, है ना, इंश्योर कर रहा हूं। जो बच्चे सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं अभी तक और वो अब सोच रहे हैं या कर रहे हैं कि यार रिवीजन कैसे करूं, मेरे बच्चे रिवीजन करने का आपका जो बेस्ट पीरियड होगा, ये पूरा का पूरा टाइम पीरियड क्या है जी आपके रिवीजन के लिए। मुझे पता है कि कई सारे बच्चे रिवीजन शुरू कर भी चुके हैं और कई आज से ऑनवर्ड रिवीजन करने वाले हैं। आपका जो रिवीजन करने का तरीका हो-, होगा बच्चे प्रैक्टिकल पेपर्स में, वो ध्यान रखना। मैंने पीछे वाले बच्चों को क्या बोला, दो क्वेश्चन एटलीस्ट हाथ से प्रैक्टिस कर लो, लेकिन आपको कहता हूं क्योंकि आपके पास एनफ टाइम है, आप क्या कीजिए कि किसी भी प्रैक्टिकल चैप्टर्स का एटलीस्ट तीन से चार क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चन उसको हाथ से प्रैक्टिस कीजिए। तीन से चार, कोई भी तीन चार हो सकता है, एक बेसिक, बाकी तीन जो मन करे आप उसको उठा लीजिए। और उसके साथ साथ मेरे बच्चे आपने क्या करना है कि वो तीन से चार चैप्टर्स के बाद फिर अगेन वही काम जो मैंने उन बच्चों को बताया था, यानी कि आपने भी रेगुलर क्लास में जो नोट्स बनाया है ना उसको पलटना है, पलटना पलटना पलटने का मतलब कि एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक क्वेश्चन जो आपने रेगुलर क्लास में पढ़ा हुआ है वो आपके आंखों के सामने से गुजरना चाहिए।
भूल कर भी मैं देखता हूं कई सारे बच्चे अभी रिवीजन में क्या करते हैं, एक चैप्टर के एक एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं, वो ठीक नहीं है। कई सारे चैप्टर्स में मैंने आपको 50 50 60 60 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराई है क्लास के अंदर में, तो इतने सारे क्वेश्चन थोड़े करोगे, कोई फायदा थोड़े ही है। आप सब कुछ पहले से जानते हो। 3 से 4 क्वेश्चन हाथ से प्रैक्टिस कीजिए और 3 से 4 के बाद फिर आप अपना नोट्स को पलटे। अगर कोई कॉन्सेप्ट अगर इनकेस भूल गए हो, जिनकी चांसेज ही नहीं है, बट फिर भी भूल गए हो तो कोई बात नहीं, स्माइल करते रहो और क्या करो, वीडियो लेक्चर्स में जाकर एक बार उसको दोबारा रिवाइज कर लो। ये दी बेस्ट तरीका होता है मेरे बच्चे। और मैं आप सभी बच्चों को जो मेरे पेड क्लासेज में है, मैं इंश्योर कर देता हूं कि आपसे बेहतर किसी की तैयारी नहीं होगी। कंफर्म्ड बता रहा हूं मेरे बच्चे, आपसे बेहतर किसी की तैयारी नहीं होगी, क्योंकि आपने जो पढ़ा है वो सिर्फ सीए फाउंडेशन के लिए नहीं पढ़ा है, आपने सीए कंप्लीट करने के लिए पढ़ा है। आपको उस लेवल की मैंने तैयारी कराया हुआ है। तो आपने क्या करना है कि एक तो प्रैक्टिकल का ये काम, थ्योरी चैप्टर्स को एग्जैक्टली वही तरीका फॉलो करना है जो तरीका मैंने पीछे वाले बच्चों को बताया। पॉइंटर्स बनाइए, आप आदत डालिए अपने रजिस्टर में, रिवीजन वाले रजिस्टर में पॉइंटर्स बनाने का कि हाँ जी इस पे अगर मान लो जैसे कोई आ गया फीचर्स ऑफ कंपनी, तो उसके पॉइंटर्स जो जो आपके इंपॉर्टेंट है उसको आप यहाँ पर लिखना शुरू कीजिए। और फिर क्या कीजिए, आप उसको मैच कीजिए जो आपने बुक में या फिर जो आपने रेगुलर नोट्स में मेरे साथ लिखा है या जहाँ से भी आपने पढ़ाई किया होगा। ये बेस्ट तरीका होता है बच्चे। थ्योरी में एक एक थ्योरी को पूरा का पूरा लिखना, उसमें ये लिखूंगा एक्सप्लेनेशन, उसमें ये लिखूंगा, वो ठीक नहीं होता मेरे हिसाब से, वो टाइम वेस्टिंग, क्योंकि आपको 4 पेपर है, सिर्फ अकाउंट्स पढ़ने से काम नहीं चलेगा। तो मैं अकाउंट्स की स्ट्रेटजी बता रहा हूँ, इवन थ्योरी वाली जो बात है जो बता रहा हूँ, अगर आप किसी और भी पेपर में यूज करना चाहें थ्योरी के, आप उसमें भी यूज कर सकते हैं, है ना। तो आप उस बात को ध्यान रखेंगे। और नो डाउट कि आपको भी मैराथन वॉच करना है, मैराथन भी है, हर एक चैप्टर का अलग अलग रिविजन लेक्चर्स भी है। तो किसी भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा बच्चे, आपको जिसका चैप्टर का रिवीजन करना होगा पहले मैराथन में देखिए, 1 से 1.5 घंटे के अंदर में उस चैप्टर का बिल्कुल बेसिक आपका कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाएगा, आपको अलग से कुछ करना ही नहीं है। और फिर जो तरीका बताया उसको फॉलो कीजिए, 3 से 4 क्वेश्चन या वहाँ पे 1 या 2 क्वेश्चन, ठीक है ना। जो चीज़ें आपको अवॉइड करनी है आज से till the exam, till the finishing of end, till the ending of exam, ये बात ध्यान रखेंगे। वो क्या, एक तो डू नॉट डिस्कस, क्या जी, जो चैप्टर्स जो क्वेश्चन, ध्यान से मेरी बात सुनना, जो चैप्टर्स या जो क्वेश्चंस आपने अभी तक सॉल्व नहीं किए हैं उनके बारे में अपने मित्रों से, अपने दोस्तों से, अपने रिलेटिव से, अपने टीचर से अब आगे डिस्कस करना बंद कर दीजिए। जिन चैप्टर्स को, मतलब कि आप समझ रहे हो ना, मैं खासकर किसके लिए बोल रहा हूं, मैं इनके लिए बोल रहा हूं जो बच्चे अभी सिलेबस कंप्लीट नहीं किए, यहां तक जितना कंप्लीट किए आप करो ना उसका काम, लेकिन जो चैप्टर्स कंप्लीट नहीं हुआ उनके बारे में मैं अब डिस्कस ही नहीं करूंगा। मैं मान लूंगा कि मेरे पास इतने ही चैप्टर्स हैं और इन्हीं को दिवेश करके एग्जाम देने जाने वाला हूं। मेरे बच्चे हमेशा एग्जाम में 2 क्वेश्चन आपके क्या होंगे, ऑप्शंस में रहेंगे, है ना। तो वो ऑप्शंस में जो रहेंगे उनको हम छोड़ देंगे, नहीं कोई बात नहीं, लेकिन जितना पढ़े हैं हम उन्हीं पे ध्यान देंगे, बाकी चैप्टर्स हम किसी से डिस्कस नहीं करेंगे। और कृपया करके आज से स्टार्ट कीजिए अवॉइड करना सोशल मीडिया अननेसेसरी। जो अभी आप सोशल मीडिया, फेसबुक, इंस्टाग्राम, पता नहीं कहाँ कहाँ क्या क्या, ये जो फ़ोन आप ऐसे ऐसे चलाते रहते हो मेरे बच्चे, इसको छोड़ दो आप, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइम आपका किल कर रहा है। अभी से दिमाग को शांत रखिए, स्ट्रेस फ्री रखिए, अपने मम्मी पापा, भाई बहन, दोस्तों से थोड़ा थोड़ा बात करते रहिए, एंजॉय कीजिए टाइम को, और मेन फोकस आपका सीए फाउंडेशन कंप्लीट करके सीए इंटर पे जाने का होना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो आप इसको करें। अगर इनकेस कुछ डाउट होता है, कोई परेशानी होती है, कुछ और भी सवाल आपके होते हैं, तो इस वीडियो के कमेंट में आके मुझे लिखे, मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। और मेरी बातें अगर आपको सही लगी या लगता है कि हाँ मैं अपने आप से इसको कनेक्ट कर पा रहा हूँ, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे और अपने दोस्तों से शेयर करेंगे कि हमारे संतोष सर ने बोला है कि आपको भी ये स्ट्रेटजी अप्लाई करना चाहिए टिल एग्जाम। आप सबको इंटर में देखना चाहता हूँ और जल्द ही सीए बन के आप निकलेंगे वो देखना चाहता हूँ। ऑल द बेस्ट बच्चे, all the best, thank you. Hello बच्चों, कैसे हैं आप? मैं C A C M A Santosh Kumar. मैंने और मेरी टीम ने डिसाइड किया कि जो क्वालिटी एजुकेशन मैं और मेरी टीम एक पर्टिकुलर एरिया में प्रोवाइड कर रहे हैं, उसको पूरे देश में क्यों न फैलाया जाए at the reasonable cost under the brand name of COC education private limited. मेरे बच्चों, इस सक्सेस को हमने पाया। कॉमर्स के स्टूडेंट्स किसी भी कोर्स के हो, वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में बैठ के हमारे कोर्सेज से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं। हमें जो दूसरों से अलग करता है वो है हमारा डेली डाउट सेशन। हमारा जो एकेडमिक इंस्ट्रक्टर टीम है, आपके कॉन्टिन्यूस आपके ग्रोथ पे वो नज़र बनाए रखता है और आपको कॉन्टिन्यूस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टडी के लिए। मेरे बच्चों, कुछ रिव्यूज पूरे ऑल ओवर इंडिया से आए हैं, मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूं।
This is Komal Mishra of class 11.
I am Rishabh, preparing for CA Foundation.
Hello, my name is Anshika and I'm doing CA Intermediate.
Ayaz from Bihar, student of COC since class 11th and now in foundation.
I have purchased my CMA Intermediate classes from COC Education.
Hi everybody, this is Rahul. I am currently pursuing the CMA finals.
मैंने YouTube पर पहली बार संतोष सर का क्लास देखा, उनके पढ़ाने का तरीका मुझे बहुत ही पसंद आया।
Very thankful to Santosh sir. He is really a very nice teacher.
अगर मैं संतोष सर के टीचिंग स्टाइल के बारे में बात करूँ तो आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप वीडियो क्लासेस में बैठे हो, आप लाइव क्लासेस में बैठे हो।
Santosh sir has cleared all my doubts and he gives a very तगड़ा concept over accountancy.
Thanks to COC, my concepts are pretty clear, my doubts get clear right away, and I'm even able to score a good mark.
इसलिए मैं संतोष सर का दिल से थैंक यू सो मच कहना चाहता हूँ।
आइए आप भी हमारे साथ ज्वाइन करें और सक्सेस के पाथ पे आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें। थैंक यू, थैंक यू बच्चों।